एक और डेट गवर्नमेंट ने एक्सटेंड करी है, वो भी एकदम लास्ट मिनट पे। जी हाँ, एकदम लास्ट मिनट पे। आप देख सकते हैं ये रात को तीन बज के पच्चीस मिनट का, साढ़े तीन बजे का रिकॉर्डेड वीडियो है और सीबीआईसी ने ट्वीट किया है फोर आवर्स पहले, मतलब अप्रोक्स ग्यारह से साढ़े ग्यारह बजे के आसपास सीबीआईसी ने, ग्यारह बजे के आसपास सीबीआईसी देखते तो टेन फोर्टी फोर पी एम, तो मतलब लगभग लगभग ग्यारह बजे के रात को ग्यारह बजे के आसपास सीबीआईसी ने ट्वीट करके ये डेट एक्सटेंड करी है। मुझे अभी तक समझ नहीं आया कि क्यों गवर्नमेंट एकदम लास्ट डेट का वेट कर रही है ये डेट एक्सटेंड करने के लिए, लेकिन अब जो भी है देखते हैं क्या है ये डेट, क्या है ये प्रेस रिलीज जो आई है, किस चीज़ के बारे में बात कर रही है दोस्तों। तो देखते हैं दोस्तों, ये बात कर रही है आपके ई इनवॉइसिंग के बारे में। सबसे पहले सबसे पहले पैरा में इन्होंने नॉर्मली बोला कि शुरू में जब ई इनवॉइसिंग लेके आए दिसंबर 19 में, तो बोला इन्होंने कि 100 करोड़ से ऊपर के ट्रांजैक्शन पे ई इनवॉइसिंग की ज़रूरत है। फिर बाद में इन-, इन्होंने लिमिट को एक्सटेंड कर दिया और बोला कि 500 करोड़ रुपए से ऊपर का अगर ट्रांजैक्शन होता है तो हम इनवॉइसिंग जरूरी कर देंगे और 1 अक्टूबर 2020 के बाद से ही इनवॉइसिंग जरूरी हो जाएगी अगर आपका टर्नओवर 500 करोड़ रुपए से ऊपर है तो। दोस्तों अब इसमें इन्होंने प्रेस रिलीज के थ्रू उन्होंने क्या बदलाव किया है दोस्तों, तो सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि ई इनवॉइसिंग में बेसिकली होता क्या है। वैसे आप सबको पता होगा, बट फिर भी आपके रिमाइंडर के लिए एक बार बताना चाहूँगा जिससे आप वो चीज़ समझ पाओ कि ये प्रेस रिलीज क्या है। ई इनवॉइसिंग में क्या होता है दोस्तों, एक इनवॉइस रेफरेंस नंबर जनरेट होता है जो कि IRP invoice reference portal के द्वारा जनरेट होता है। आपने आपके सिस्टम से जो भी इनवॉइस बनाया है आपको IRP invoice reference portal पे जाके उसको अपलोडिंग करनी होती है, उसकी जेसन फाइल अपलोड करनी होती है। जैसे ही वो सक्सेस हो जाती है, एक सक्सेस जो भी इनवॉइस है उसकी जेसन फाइल अगेन डाउनलोड हो जाती है। उसको आप जब डाउनलोड करोगे तो अंदर हर एक इनवॉइस की अलग-अलग जिप फाइल होती है, उसमें आपको इनवॉइस रेफरेंस नंबर मिल जाएगा जिसमें क्यूआर कोड भी होता है। बेसिकली जैसे आप ई वे बिल बनाते हो, सेम ही प्रोसीजर है ई इनवॉइस भी बनाने की। तो अब इन्होंने डेट में क्या एक्सटेंशन किया है दोस्तों वो बता, बता, वो हम इसमें बात करते हैं। It has been reported that even after more than 9 months of the first notification in this regard, some of these taxpayers having aggregate turnover rupees 500 crore and above are still not ready. तो ये बोल रहे हैं कि बहुत टाइम हो गया है ऑलरेडी अनाउंस किए, उसके बाद भी लोग अभी रेडी नहीं है। Accordingly at a last as a last chance, तो परिणाम स्वरूप एक लास्ट चांस दिया जा रहा है। In the initial phase of implementation of e invoice, it has been decided that invoice issued by such taxpayer during October 2020 without following the manner prescribed under rule 44, 48 sub rule 4। तो ये बोल रहा है कि अगर अक्टूबर 2020 में आने वाले 31 दिन में अगर आप प्रॉपरली इनवॉइस जनरेट नहीं करते हो, जैसा कि rule 48 सब रूल 4 में बताया गया था, कि अगर 500 करोड़ से ऊपर का आपका टर्नओवर ऊपर है तो आपको इनवॉइसिंग बनानी पड़ेगी, अगर नहीं करते हो आप तो भी हम इसको वैलिड मान लेंगे आपके इनवॉइस को। मैं आपका ध्यान केंद्रित कराना चाहूँगा रूल 42 सब रूल 5 पे, उस पे ये लिखा था कि अगर इनवॉइस आपने जनरेट नहीं किया है सब रूल 4 के हिसाब से तो वो इनवैलिड माना जाएगा। बट इस प्रेस रिलीज के माध्यम से बोल रहे हैं कि अगर आपने नहीं किया है तो भी हम वैलिड मान लेंगे और सेक्शन 122 की पेनल्टी नहीं लगाएंगे। वीडियो के एंड में आपको बताऊंगा कि सेक्शन 122 की पेनल्टी क्या है। हम पेनल्टी नहीं लगाएंगे। For such adherence, non adherence to provision shall stand waived if the invoice reference number। आगे कंडीशन दी उन्होंने, तो उन्होंने पूरे अक्टूबर का बोल दिया कि 1 अक्टूबर से लेके 31 अक्टूबर 2020 के बीच में अगर आप रूल 44 सब रूल 4 के हिसाब से इनवॉइस नहीं बनाते हो तो हम आप पे किसी भी तरीके की पेनल्टी नहीं लेंगे और वो आपका इनवॉइस जो आपने आपके ईआरपी पोर्टल, आपका जो भी सॉफ्टवेयर है उसके थ्रू जो नॉर्मल इनवॉइस बनाया है वो हम वैलिड मान लेंगे। लेकिन एक कंडीशन रख दी उन्होंने, क्या कंडीशन रखी है कि invoice reference number for such invoice is obtained from the invoice reference portal within thirty date of thirty days of date of invoice. तो आपने जो आपकी ईआरपी से इनवॉइस बनाया है उसके 30 दिन के अंदर अंदर आप इनवॉइस रेफरेंस पोर्टल से IRN जनरेट कर लो। तो 1 अक्टूबर से लेके 31 अक्टूबर के बीच में आपने कोई इनवॉइस बनाया है और इनवॉइस की डेट के 30 दिन के अंदर अंदर अगर आप IRP से IRN जनरेट कर लेते हो तब तो वो इनवॉइस आपका वैलिड है, अदरवाइज वो इनवैलिड माना जाएगा। सेक्शन 122 की पेनल्टी, late fees पेनल्टी आपके ऊपर आ सकती है। एक एग्जांपल दिया इन्होंने कि जैसा कि अगर आपने 3 अक्टूबर को कोई इनवॉइस जनरेट किया जिसमें आपने IRN without obtaining IRN but reports the detail of such invoice to IRP and obtain the IRN number of the invoice on और बिफोर 2 नवंबर 2020, तो 30 दिन कब से काउंट किए जाएंगे डेट ऑफ इनवॉइस से। तो अगर आपने आपके ईआरपी सिस्टम से एक 3 अक्टूबर को इनवॉइस बनाया और 30 दिन के अंदर अंदर, मतलब अगर आप 2 नवंबर तक IRN ले लेते हो IRP से, तो ये मान लिया जाएगा कि आपने 45 और रूल 48(5 कंपाइल्ड किया है और जो आपके ऊपर पेनल्टी है सेक्शन 122 की वो इम्पोज नहीं करी जाएगी। आगे इन्होंने साफ साफ और लिखा है कि it may be noted that no such relaxation would be available for the invoices issued from 1 November 2020, कि ऐसी कोई भी रिलैक्सेशन नहीं होगी 1 नवंबर के बाद जो भी इनवॉइस इशू किए जाएंगे। Such invoice issued in violation of rule 48(4 of the CGST rule would not be valid and all applicable provision of CGST act and rule would apply for the said violation. तो ये माना जाएगा कि आपने रूल 48 सब रूल 4 को फॉलो नहीं किया है और आपके ऊपर जो भी आपने मिस कंप्लायंसेस करी है उसका आपके ऊपर पेनल्टी लग सकती है। अब मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि सेक्शन 122 की क्या है वो पेनल्टी। तो दोस्तों सेक्शन 122 आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे है, इसकी हेडिंग आप देखोगे तो पेनल्टी फॉर सर्टेन ऑफेंसेस दोस्तों, तो आपका इनवॉइस ही इनवैलिड हो गया, मतलब आपने एक तरह से गलत इनवॉइस दिया है या आपने इनवॉइस ही इशू नहीं किया है। तो आप देख सकते हो where a taxable person who supply any goods और सर्विस और both without of issue of any invoice और issue an incorrect और false invoice with regard to any such supply. तो आप इसमें फॉल हो जाते हो दोस्तों, इसमें फॉल हो जाते हो तो क्या होगा, आइए मैं आपको एकदम नीचे लेके चलता हूँ। He shall be liable to a penalty of ten thousand rupees, आपके ऊपर दस हज़ार की पेनल्टी या फिर उस इनवॉइस में जितना अमाउंट था टैक्स का whichever is higher. Let suppose दस लाख का बिल था, अठारह परसेंट टैक्स रेट थी, एक लाख अस्सी हज़ार रुपये टैक्स का अमाउंट और ten thousand rupees whichever is higher, या आप यहाँ पे लास्ट में लिखा है विच एवर इज हायर, तो एक लाख अस्सी हज़ार रुपये तक की आपके ऊपर पेनल्टी लग सकती है दोस्तों। इवन साथ में ये भी हो सकता है कि आपका बायर आपको वो इनवॉइस लेने से मना कर दे, आपका गुड्स और सर्विस रिसीव करने से मना कर दे अगर वो इनवॉइस प्रॉपर इनवॉइस नहीं है तो। दूसरा, अगर वो प्रॉपर इनवॉइस नहीं है, आप गुड्स डिलीवर कर रहे हो तो हो सकता है आपका गुड्स बीच में डिटेन भी कर लिया जाए, सीज भी कर लिया जाए। तो ये काफ़ी सारी पेनल्टी है जो आपके ऊपर लग सकती है। मैं लास्ट में आपको थोड़ा सा बताना चाहूँगा ई इनवॉइसिंग के बारे में कि कंप्लीट क्या प्रोसीजर है, हालांकि डिटेल में नहीं बता रहा मैं आपको इस वीडियो में। तो दोस्तों बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। आपको जैसे आप ई वे बिल बनाते हुए आए हो, आप यही मान के चलो आपको सेम एक और एक टाइप का और ई वे बिल बनाना है दोस्तों। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपने आपके लेट सपोज आपका सॉफ्टवेयर है टेली सॉफ्टवेयर, टेली सॉफ्टवेयर में आपने आपका नॉर्मल इनवॉइस बना लिया है दोस्तों। अब आपका ईआरपी सिस्टम क्या करेगा, एक जेसोन क्रिएट करेगा। उस जेसोन को आपको इनवॉइस रजिस्ट्रेशन पोर्टल पे ले जाके उस जेसोन फाइल को अपलोड करना है। जैसे आप जेसोन फाइल अपलोड करोगे, अगर आपकी फाइल एक्यूरेट है तो वहाँ पे ऑटोमेटिकली इनवॉइस साइन हो जाएगा और वो इनवॉइस आपके GST सिस्टम को भी, जो इनवॉइस रजिस्ट्रेशन पोर्टल है GST सिस्टम को भी वो इनवॉइस भेज देगा। GSTR 1 में जो सेलर है, आप एज ए सेलर हो तो आपकी GSTR 1 में भी वो अपडेट हो जाएगा। जैसे ही आप IRP पोर्टल पे अपलोड करते हो, सक्सेसफुली अपलोड हो जाता है, तो आपके पास जेसोन डाउनलोड करने का ऑप्शन आता है। आप जैसे ही जेसोन डाउनलोड करोगे, जेसोन में आपको आप एक से ज़्यादा इनवॉइस का भी एक साथ IRN जनरेट कर सकते हो दोस्तों। तो लेट सपोज आपने एक इनवॉइस का किया तो जेसोन डाउनलोड हो गई, उसको जब आप खोलोगे तो जिप फाइल होगी, उस जिप फाइल को आप ओपन करोगे तो आपको आपका ई साइन ई इनवॉइस दिख जाएगा जिसमें आपका IRN नंबर भी आ रहा होगा दोस्तों। तो ये कंप्लीट प्रोसीजर होगी। जो बायर होगा वो अपने टू ए में वो बिल देख सकता है, GSTR 1 में ऑटोमेटिकली एज ए सेलर आपके GSTR 1 में वो अपलोड हो जाएगा दोस्तों। इसके बारे में और दो तीन जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो आपको बता देता हूँ। E invoice does not mean generation of electronic invoice by GST portal but reporting of invoice electronically and getting an IRN। तो इसका मतलब है कि इनवॉइस का मतलब ये नहीं कि आप GST पोर्टल से इनवॉइस बना रहे हो, जी नहीं, आप सिंपली जो इनवॉइस आपने बनाया है उसको आप इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉनिकली रिपोर्ट कर रहे हो और एक IRN जनरेट कर रहे हो। जैसा कि आप ई बिल में करते हो, ई बिल जब जनरेट करते हो तो ई बिल नंबर आता है, ऐसे ही आपका इस ई इनवॉइस के केस में IRN नंबर आएगा। No change the way of taxpayer interference interfaces with ERP accounting software and generate invoices. आज तक आप जो करते आ रहे हो उस प्रोसेस में कोई चेंज नहीं है, आपको वैसे ही इनवॉइस बनाना है। ओनली चेंज क्या है change, reporting of invoice data generated in a format which can be understood by government portal as well as at the buy, as at buyer's end. तो बस ये है कि आपको जब इनवॉइस बनाओगे आपके जो भी ERP में है, आप ऐसे इस प्रकार से आपको इनवॉइस बनाना होगा कि जिसकी आप जेसोन फाइल बना सको और जेसोन फाइल जनरेट करके आप IRP पोर्टल पर डाल सको उसको, जिससे आपका IRN नंबर जनरेट हो जाए दोस्तों। तो ये एकदम लास्ट मिनट अपडेट लेके आई है गवर्नमेंट, पता नहीं क्यों इतनी हरी में है।
इनके पास इतना समय था, पहले भी अपडेट ला सकती थी, बट ठीक है, देर आए दुरुस्त आए, अभी भी एक महीने का समय है। अगर आपके सिस्टम रेडी नहीं हुए हैं ई इनवॉइसिंग के लिए तो एक महीने के अंदर अंदर आप आपके सिस्टम को रेडी कर लीजिए, अदरवाइज आपको भारी पेनल्टी का भुगतान आगे जाके करना पड़ सकता है दोस्तों। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नई अपडेट के साथ। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें, क्योंकि जैसे ही लेटेस्ट वीडियो आएगी, कोई अपडेट आएगी, उसका वीडियो आपको आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे, आपके लैपटॉप में, आपके मोबाइल में आपको मिल जाएगा, जिससे कोई भी अपडेट आपसे मिस नहीं होने वाली है दोस्तों। इसी के साथ मैं वीडियो यहाँ पे साइन ऑफ करता हूँ। मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नई अपडेट, किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए थैंक यू सो मच. जय हिंद, जय भारत।